नमस्कार सुवागत है आपका दो हजार चौबिस के महा समर में मैं हूँ आपके साथ विशाल पंडिता उस विशाय पे बात करेंगे जिसको लेकर तमाम राजितिक पार्टी पहले दो चलड़ पहले तीन चलड़ों में तो खूब उन्होंने हो हल्ला किया लेकिन उसके बाद एक तपका तो उसकी बात कर रहा है लेकिन दूसे तपके ने कहीं न कहीं कोई और ही विशला कर दे दिया है शुरुआत यहां पर हुई थी बजली पानी और अस्पताल की बात करने के लिए जन्ता के दुखों पर मरहम लगाने के लिए लेकिन वाद घूमते घूमते पाकिस्तान इराक इटली और ना जाने कौन कौन से देश और कौन कौन से उद्युक पतियों के बीच आ गई जहां बात होनी चाहिए थी कि भाई यू हमारा जो देश है इसमें स्कूल में पढ़ाई सस्ती हो जाए वो बात आ गई कि कहीं टे देश में बात मंगल सूत्र की हो रही थी जब बात होनी चाहिए थी कि इस देश में की जो गरीब है जिन असी करोल लोगों को सरकार किताबों में गरीब माना गया है जिने राशन दिया जा रहा है उनके लिए बहतर और सोविधाय कैसे हो जाए कि सिर्व राज्जा मैं कीजे अच्छी हो सकती है या विपक्षी बात करें तो वह भी नहीं मुद्धों में कहीं न कहीं खो गया है आज एक प्रेस कॉन्फरेंस थी वहाँ पर एक राश्ची पार्टी के राश्ची देक्ष ने कहा कि हम आप वह आपको पांच करो पांच किलो दे रहे हैं राशन ह हम आपको दस किलो देंगे बात राशन देनी की नहीं है एक सम्विधान है कानून बनाया गया सरकार की तत्र जिसके तहदी राशन दिया जाता है लेकिन बात जनता को पेजल की है बात रोजगार की है बात महंगाई पर है पबलिक के घोशना पत्रों पर ध्यान कब दिया जाएगा हम आजाद हुए हम लोग को 75 वर्श से जादा हो गए हैं लेकिन अभी भी हम लोग मूल वुद्धो पर चुनाव को नहीं ले जा पा रहे हैं आज बात इसी पर करेंगे पबलिक मैनिफेस्टों की पबलिक मैनिफेस्टों पर बात करेंगे पबलिक से पॉलिटिकल पार्टी एक दूसरे पर आरोप प्रत्य आरोप लगाते हैं हमने अपने लग लग संबादाता हैं हमारे साथ वो लोगों के बीच हैं उनकी जनसमस्याओं को सुनने के लिए उनके साथ खड़े हुए हैं राहुल्त रिपाटी हैं कि संबादा अल्दीप शंदीप मिश्घरा हैं संबाता लखनाウस से केशवण रिप्रेली से कोदी पवस्ति हैं। सबके पास चलिए और अब हम बात करेंगे पब्लिक मैनिफेस्टों की हमाय साथ हमाय संभाता संदीप मिश्रा लखनाउं से जुड़े हुए हैं केश्वान अन्शुकला इस वक्त देश की सबसे होट सीटों में से एक राइबरेली से हैं और अनरुद पांडे कोशांबी से ह है विनो सुनकर यहां से सांसद हैं और राजा भाया कि दाएं बाएं उनसे मिलने की कोशिश कर रहे हैं कल मिलके भी आया है सब्सक्राइस पहले रुक करेंगे यूपी की राजधानी लख रहा हो समवाता संदीप मिश्रा का संदीप पिछले दिनों पिएजल की समस्या को लेकर लखनाओ जूच रहा था आप उस खबर पर थे पबलिक के मुद्दे गायब हैं कोई यह बात नहीं करने आ रहा है कि आपके घर कब किस कहीं नोटी से जा रही हैं कहीं पीजल की समस्या है कहीं नालों में सफाई नहीं यह मुद्दे शुनाओं से बिलकुल गायब है लखनाओं से बात करते हैं लखनाओं की राजनाओं सिंग यहां से चुनाओं लटर नजरा रहा है तो इस समय हम जहां पे हैं वो कैंट में हैं और कैंट में ही राजनाओं सिंग का कारिक्रम है अब से कुछी देर के बाद यहां पर समवाद कारिक्रम में यहां पर पूरी तरीके से देखती भी नजर आई है इसी तरच पे अगर हम बात करते हैं तो यहां पर जंता के जो बहेधे हैं उन मुद्दों को लेकर करके लगातार समवात करते हैं अच्छय का फ्राजना सिंग में निये हैं दूस्री सब्थे महत्रपूर्ण बात है लखनो की जनता में जो उनका प्यार है वो देखने के मिलता है और इसी तर्श पर हम यहाँ पर पहुंचे भी हैं और यहाँ पर कई जनता की लोग भी हैं यहाँ पर राजना सिंग की समुर्थक भी हैं लखनौ से ही आते हैं आप क्या लखनौ के विकास कारियों में कैसे देखते हैं इस बार की जो विकास कारे हैं और इस बार राजनासिंग यहां से चुनाव लड़ रहा है दो बार जीत भी चुके हैं और विजेपी का गड़ भी मानी आती है जी सर जी सर बहुत अच्छा विक पुल पुलिया इन सब चीजों पे और बहुत सारी चीजें बदली हैं पिछले 2017 के बाद से और काफी कुछ चेंजेज आई है विकास देखा है विकास दिख रहा है देख रहा है बिलकुल देख रहा है ट्रेपल एंजन सरकार बहुत बढ़िया चल रही है और माने राजना सि प्रणी आपकी बार भी पांच लाग पार करनी है वोटों से पांच लाग से अधिक वोटों से जीचते हैं आपकी बढ़िया जो इनकी अपनी नगर निगम दोबारा जो भी फैसले लिए जाया आप बैठके तो वही कर सकते हैं और करते रहें और क्योंकि शाहर का विस्ता प्रणी नगर नगर ने जो इस तरीके से हम यहां जन्ता की बात करते हैं लखनों में कैसे विकास को देख रही है आपकी इस तरीके से विकास बढ़ रहा है और लेकिन जितना भी हो और होने की संभावना हमेशा होती है तो मैं चाहती हूं शिक्षा के ख्षेत्र में बच् पाती है उनको लाइवलिहुट का जरिया नहीं मिल पाता है तो उनको मैं में स्ट्रीम में लाना चाहती हूं और चाहती हूं कि सरकार कुछ ऐसा करें कि ग्रामीन महिलाएं भी में स्ट्रीम में आ सकें कुछ पैसा कमा सकें जीविका और उपारजन कर सकें अपने बच्चों को पढ़ा सके ऐसा मैं चाहते हैं और भी लोग हम आप जानने के लखनों में विकास की बात होती है लेकिन बहुत सी समस्या है जो आम जंता जेल लाई कि कहीं नाली सलग खरंजे की जो समस्या है वो कहीं अभी आउटर में देखने को मिल जाती है इन इस पर कैसे दूर हो गए लग्सनों देखिए पहले जो सरकारें थी इतनी सरकारें आई की सरकारें गई वो सब हम लोगों को वेंटिलेटर मिला और वेंटिलेटर जैसे पीशेट रिखाट से इसको वाड में शिफ्ट किया जाता उसी तरीके भारतिय जनता पार्टी ने कारे किया है और अब 10 साल का विकास देखे और 10 सल प्राना विकास उठा के लिए तो हमारी आवारी के वियर मान पार्टी तो एक सवाब में पांच बार से यहां से सांसत भारतियनता पार्टी के रहें चाहे हम अटल भीहरी बाचपई की बात करने या फिर हम बात करने राजना सिंग की बात करने लेकिन राजधानी लखनओ लेकिन यहां पर भी आउटर में बहुत से समस्या है अगर बात के लिए नाली सड़क आज भी वहाँ पर दुरुस्त नहीं हो पाई है पहले से आप कंपैर करिए तो देज़े हैल ऑफ डिफरेंस मतलब यो कांट कंपैर दा तिंग कि अब नहीं है और अब लाइट का देख लिए एक लिए वाटर के समस्या देख लिए किसी भी चीज़ को उठाके देखे शिक्षा का देखे ब्रश्टाचार देखे जीरो टॉलरेंस हमारे साथ में आलोग जी भी हैं जानते हैं सर कैसी विकास को देखना है कि लखनो एक हार्ट सीट है हमेश लेकिन पिछली बार से अधिक बोटों से राजनाजी संसर्ट है विकुल विकुल संदीप मैं आपको रुकूंगा मैं रुक करूंगा रायबरेली का केश्वान शुक्ला वहाँ पर मौझूद है और लगातार लोगों के बीच में हैं उनके पास आप चलेंगे केश्वान एकर बात की जाए रायबरेली की रायबरेली एक वह सीट है जहांपर सब की नज़रें और रायबरेली पे देख रहा था कि अमेश्या प्रेंका गांधी पर पलेट वार वार जिस तरीके से वह कहीं नहीं कह er थे कि विकास नहीं हुआ कुछ नहीं हुआ उस पर यहां पर प्रियंटा गांदी 6 माई से एक हटे दौरे पर लगा लगातार कर रही है और वहीं देखता जाए तो बीटे दिनों हमिशा भी राइवेरेली दौरे पर हमाई साथ राइवेरेली की चलता जनादार है इसे हम जानेंगे क्या कि यह मुद्दा रहेगा इस बार कि कि यहां पर हमलोग यहां लोकल यह दूह है और इसे हमासा आव भी रहती है तो हम लोग इन चुनेंगे लेकर के आप लोग मतदान कर रहें हैं क्या रहें पास राइवे विखास हो लोगा ने जाए लिखास रहें सबसे हम क्या मुदा रहेगा इस बार राइवरेली क्योंकि सबसे हॉट सीट पर प्रेस ब्रॉजब करी विटास तब से बड़ा मुद्द है कि अधिक वहां पर उपर नहीं मिला है तो प्लॉजब का हुए तस सालों नहीं बना का राहूल गांधी इस बार यहां सी उमीद्व मेश मजले जे कि हूँ तो मैं vjP में गवन लेकिन सो डूरह उसका कारण क्या है नेट वर्क में चुछ स्उसी नरेजन मोदी जी का आसपर बना रहा है आप किसी को 5? सबसे बड़ी समस्यां जो है वो किसानों के लिए हैं किसान मर रहा है उसका करजमाब कर दीजिए तो हमें लगे कि आप आत्म निर्बर बारत बना रहे हैं कुछ हमारे साथ युवा भी है क्योंकि अगर देखा जाए तो कॉंग्रेस का कहना है कि इस बार तीस लाख वो रोजगार भी देगा युवा भी है कि इस बार आप लोग अपना मद्दान करेंगे राइबरेली सब्सक्राइबरेली का बस सब्सक्राइब बना था आज तक कोई विकास नहीं उसमें है गड़े हैं पानियां बर जाता हुसमें लोगों को आने जाने में समस्या होती है कर दे कोई विकास कौन सा विकास हो रहा राइबरेली में सब्सक्राइबरेली में उनी का सारा विकास किया हुए है यहाँ विजेपी ने क्या किया राइबरेली के लिए बदाई है इतने दिनों से विजेपी के सरकार है मैं तो सुन रहा हूँ कि यह हो रहा है वो हो रहा है यहां कुछ दिखरा दरातल पर आप भी घूम रहे हैं आपको क्या दिखरा है बस स्टाप आप चले जाएए पांटली भर जाता है इतना इतना उसमें जाने की जगे नहीं है कर दो हैराında जो मुटव हमारा है मुझे मन की बात अभी तक हमारे प्रदान मंतरी जी आज की देट में उनकी चड़ी नभी के अगर नरेव मोजी दुबारा आ गए तो बच्छों के हमारी चड़िया भी को आ देंगे जिस तरीके से कारे कर रहे हैं इनकी नीतिया अभी चार जिन पहले हमारे राहूल गांदी जी ने बोला कि देखिये अभी यह रोने वाले हैं पर कलकी घटना है यह बनारस में जाकर करके ऐसे घर्याली असुरों रहे हैं और बोल रहे हैं जंता के सामने कि मुझे लगता है कि मेरी मान ने जनम दिया है तो क्या यह कहीं से होतार लिये हैं यह कहीं सब्सक्राइब कि दूसरे समवाता करूख करते हैं रायवरेली से केश्वानन शुक्राइब हम सीधे चलते हैं राहुल त्रिपाठी के पास बारा बंकी से वह मैंसाद मौजूद है राहुल बारा बंकी के स्थानी मुद्दे क्या है पास्वेशनल में वोटिंग होत्मी है और जंता किन अधार पर और क्या सोच रही है जंता सबस्क्राइब जंता के मुद्दे जो घोशना पत्रों की बयार आई थी हम यह कर देंगे हम वो कर दें क्या उन घोशना पत्रों में कुछ जंता के लिए था गारा मंकी के लिए बहुत बहुत सारे लोग है आई हम उन से जानते हैं कि पूर सांता के लिए वो क्या सोच्छे हैं और अरतमान में गट्वंदन की जो पस्चाशी है उनके लिए कि इनका च्छा मानना है क्या नाम है आपको अप्टी मुझूदा काट दिया गया है उसकी वज़ा से जनता में काफी नाराज्वी है जिसकी वज़ा से प्भू की इससे देवनिये हैं माल मीचे गड़बंधन निकाल लेगा तुके गड़बंधन लिए तो वास्तवी बूब के आप भास्ता को समर करते हैं या आप किसी वज़े से नाराज है नहीं यह वह नौज़ा है हमारा नौज़ा इसके पिता जी प्यल पुनिया जी ने काफी काम किया शेकर में अपिसको देखना है चुनाव में बार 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 बंची किसे आपमी जाने वाली इस रेकल इंडिया गडवन दन की और किया आपका मासू मली मासू मली आपका क्या मुद्दा है सुच बताएंगे इस पत्याशी को आपना मने इता चुनना चाहिए है भाई टाइकिल वाला चुन नदेन मोदी जी तो पहर है हमने हर वर से नी विकास कार किया है उनसे कहना रज़िए तर भी नवा सरकार बने आप बताएं क्या मुद्दा है आपका इस बार चुनाओ में बारा मंकी में विकास टारिफूर रस्पांसर ने की है उसमिसर में आप कुछ कहना चाहेंगे उन्हों काम किया नहीं किया है पिर क्या कहना आपका इस चुनाओ के लिए है विजेपी आएगी लोग तो कह रहे ह एक लाग उसिया ताल में देना और ताड़े आठ हजार रुदिया मैना हरा उन्हों मैला को कोई योजना काम्याब नहीं होती इसलिए दस वर्चों में मोधी कारकाव स्याव संदुछ नहीं है अप जी दरा तो यह है यहां के लोगों का मत बारावंकी की जंता कह रही है कि अनिरुद कुमार पाइंडे हमासा कौशांबी से जुड़े हुए है कौशांबी की सीड कल से काफी चर्चाओं में है कल दो भार्टिंता पाटी के निता राजा बया से मिलने के उनकी विधान सबा इसी लोकसबा छेत्र में आती है और काफी ज्यादा प्रभाव माना जात है अनिरुद जनता के मुद्दे क्या है जिन गाओं में आप जा रहे हैं जिस गाओं में आप मौझूद है वहां के लोगों की क्या सबस्या है क्या वहां स्कूल है क्या वहां पर लाइट प्रपर तरीके से आ रही है जो प्रधान मंत्री आवास योजना है राशन वितरन ह क्या वो सही से हो रहा है और पब्लिक क्या चाहती है अनिरोट जूद है सामभी के मन्जनतुल मुख्याले में जहां पर हमारे पास जनता है जनता से ही हम सीधे बात करके जनता से जानना चाहते हैं कि क्या है उनके मद और क्या है के नाम का अपका शरकार की आप मत्दान करना चाह सें हैं इंडिये को यह हम तो दापती शे待 को पार्टी को संपुर्ट करना चाहें जो अभी आप राहूल गांधी कह रहे हैं कि अभी तक आपको पांच किलो रासन मिल रहा है उनकी सरकार बनेगी तो वो दस किलो आपको रासन देंगे इस पर क्या कहना है किसी बिगडी हुई चीज को बनाने में वक्त तो लगता ही है अब जैसा कि अब राहूल गांधी अभी तक 70 साल कांग्रेस की सरकार थी उन्होंने बताया उन्होंने अपने विकाश की गाउंट किंतिया बता रहे हैं कि हमने जो है इतने विकाश अभी भी जेपी की सरकार को फिलाल दस साल ही हुए है अब इसके साथ अब उनको अगर आगे बढ़ाया जाए तो अभी बड़े अच्छे-च्छे काम करेंगे आप मोदी जी से संतुष्ट हैं जी हाँ हम मोदी जी संतुष्ट हूं और बहुत सारे लोग हैं इकठा हैं यहां पे हम और लोगों से बात करते हैं कि भारती जनता पाल्टि यांदिये गुल्डपंदन Dipa मोदान करेंगे कि संतुष्ट हैं पूरी तरह से संतुष्ट हैं औरfen committees करेंगे सभी लोग सी सब लोग सः योग करें ति जनता पार्टी को विज़ाई बनाएं कल भारती जनता पार्टी की प्रित्यासी बिनोष सोनकर आपके कुंडप गये थे राजा भाहिया से मिलने वहां से उनको संतुष्टी जनक जबाब नहीं मिला इस पे क्या कहना है जो जिसके समझ में आएगा वो अपना ओड करे उन्हों ने यही आदेश किया है राहुल जी कहे रहा है कि हम इवाओ को एक लाख रुपाए सालाना देंगे महीन मासिक में साड़े आठ हजार देंगे अब क्यों नहीं दे दिए अब आके देंगे जब सरकार नहीं बन रही तो लालत दे रहा है जनता को कि हम एक लाख रुपाए देंगे और बहुत सारे लोग इकठा हैं और सारे लोगों से बात करते हैं क्या नाव है भाई साब आपसा विरेन कुमा अतुर पाठी यह लोग सबब 20 तारिक को 50 लोग सबब 20 तारिक को मद्दान होना है आप किस मुद्दे पर मद्दान करेंगे इसकुछ आप इस सरकार से संतुष्ट हैं कि आप बदलाव चाहते हैं और वाफसाचन और राश्ट वादद कर 이게 में शुरळे स मभ्याया जया है में जहां नहीं होता है इस पर आपका क्या और हम आप्या है लेकिन इस बारे में भी चर्काइं चल रहे हैं कि बहुत चल्दी यह इस सब्सक्राइब आप तक जो इतने विकार हुए हैं उसको देखते हो अपेच्छा और उम्मीद पूरी तरफ है कि हमारी उन्मागें पूरी होंगी और बहुत सारे लोग हैं और लुकुल आपके पास आएंगे सिदार्थ वेदी हमीरपूर समवाद आता है वो भी कुछ आम लोगों के साथ मौजूद है सिदार्थ हमीरपूर एक बड़ी समस्या यहां जाम की है जब हमीरपूर आप आईए तो जाम की इस्तिती बनी रहती है जाम बहुत मिलता है और उसको लेकर और लोकल मुद्दे क्या हमीरपूर के यहां बात करें इस्तानी मुद्दों की तो लगातार जो इस्टेट हाईवे के चौरी करण की बात हमेशा से होती चली आई है लेकिन धरातल पे इस पर कभी काम होता नहीं पाया गया यही हमारे स साथ हमीरपूर के समाने जन्ता मौझूद है इν से मुद्दों पर ही बात करते हैं क्या मुद्दे राएंगे इनके मद्दान करने वे किसको चुनेंगे आखेर क्या नाम मेरा मद्दों के हमारे वोट करेंगे पूरा ने हुए और यहां पर जो किसी विश्विष्विष्विष्व राट में बनाने का वादा हुआ था वो भी पूरा ने हुआ और गाओं की जो स्वास विश्विष्व्ष्विष्व रूप से चर्मराई हुई उनको लेकर बिगुली भी कानून विश्विष्वत लेकर के इस बार इस्चेतर की जंता अपना ऑपना वोट करेगी क्योंकि यहां पर जो दो बार दो बार के इसांसद है वो जंता के बीच से उतना ही करेंगे तो पूर इस लोग स्वाचितनी जनता ने देखा कि उन्होंने कितना काम किया है क्या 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 किया तो इसलिए इस बार जनता गड़बंधन के प्रचाश्ची को वोड़ देने जा रहे हैं जी बात करें अगर नेशनल हाईवे के जो लगाता रही ख जनता के लिए बहुत मात्य पूर मुद्दा होगा और इस पर जनता जरूर होते हैं कि यहीं बात करें हमारे साथ कुछ और लोग भी मौजूद हैं क्या मुद्दे रहेंगे मद्दान करने के लिए क्या नहीं क्या नहीं सनल हाईवे के चौरी गर्ण का भी एक बड़ा रहेगा मद्दान को लेकर पिल्कुल रहेगा जो इस हाईवे में दो हजार से ढाई हज जो है एक बड़ा मुद्दा है और इस मुद्दे से लोग प्रभावित होंगे आखिर क्या कारने 2014 से लेकर के अभी तक जो है इस मार्क को नहीं बनाया जा सका लबखाजी हमेशा होती है मेटकल कालेज भी बनाया जाता है लेकिन बनता नहीं है रेलवे का स्टेशन भी रा कोई जनता मेटकल की लाइन में अगर देखा जाए तो इस पर निश्चत रूप से हम यह वांते हैं कि जनता को अपनी जो है प्यूला को जो है देखते हुए वोट देगी जनता और भारती जनता पार्टी के खिलाप एक बड़ा माहुल तयार हो सकता है जी बिलकुल बदा यही हमारे साथ कुछ है यूवा मौजूद है ॹोटूस्ऀ चीत करते हैं क्या मैबीक आपका क्या मुद्दे रहेंगे आपके मकड़ान के लिए देखिए हमारे मुद्दे ब्यापक रहेंगे जण महत्तो के रहेंगे लोग महत्तो के रहेंगे वर्त्मार्ण में जो जिस्पकार का देष में राजितिक प्रदस्त है और द्रजिगर दर्वर्सम से भारती जंता पारटी और NDIA गड़वनन सरकार में हैं क्योंकि इस प्रकार देश की जो परिश्चिती है देश उच मुद्रा इस पिर्टी दर और उच बेरोजगारी दर लोएन अड़ समंदित मसले हो गए या विकत मडीपूर में जो इंसीडेंस हुआ समुदायक तनाव को लेकर और इसके अलाबा चीन द्वारा जो भारती भु मन्सिक्ता कहां और और मंदिर मस्जिट मुद्व इसके अलाबा मंगल सूत्र ऐसे तमाम मुद्वों पर देश की जनता को भटकाने का काम कर रहा है जिससे जनता अपनी बुनियादी मुद्बे कर कहीं नकाई इनको बोट करें क्या इस्थानी मुद्व का भी ऐसर देखा जाएगा लोग समझ रहोंगे देखिए हमारा जो संसदी छेत्र है इसमें जो तमाम गुनियादी और इस्थानी मुद्टे हैं उसमें भारती जनता बाल्टी बिलकुल गैर गंभीर रूप से कार कर रही है क्योंकि देखिए यहां जो सिच्छाग समंदित मुद्टे हैं नेटोरगी की बात करूं कनेक्टिविटी की बात करूं तो ग्रामीर चेत्रों में आज भी सड़के नहीं है और जो नेशनल हाइवे का मुद्द है यह तो इस केंडरी मुद्द है संसदी छेत्र करते हूं कि खानपूर सागर यह महस्त्पूर हाइवे यह निसनल चौंसी किन मुद्दों के लेकर लोगसभा चुनाओं में आप प्रत्यासी चुनेंगे लोगसभा चुनाओं में हमीरपूर महुबद इन्वारी शेत्र से कुष्पेन सिंग चंदेल तीसरी बार चैनित होकर लोगसभा पहुंच रहे हैं इसमें कोई संदेह नहीं है इस्थानी मु हमीरपूर महुबा की आदी जिलों की शीमा से गुजरता है और आश्टी रात धानी से जोड़ता है इस शेत्र को जी बिल्कुल आपका रूप करेंगे फिर से सिदार था मुझसे पहले हम फिर चलते केश्वानन शुक्ला के पास उस तैम उनका कुछ टेखनीकी विवदान था लेकिन अब फिर से हम आसा जोड़ चुगे केश्वानन लोगों के बीस थे केश्वानन जी आवाज आगे जी केश्वानन वहां के जनता के मुद्दे क्या क्या थे अब इस बार आप 20 मही को मद्दान करेंगे इस मुद्दों को लेकर के आप मद्दान करने वाले यह में मुद्दा है विकास और राइबली कांग्रेस के लिए आप एम से लिए कंग्रेस आपको जो है कांग्रेस वर्म यहां करेंगे आपको क्या है अब आपको तरहा है बता रहा है मैं विकास अब तक जो यहां पर नहीं है कांग्रेश का यहां सब्सक्राइब करने वाले क्या राइब यह जो भी हुआ है यह सही भाई साथ पर रहे हैं कि यह जो है इसमें हर दूसरे महीने प्रानमंटी करेंगे क्या करेंगे यह जर्द शुपा हुआ है यह जो है यह सब करेंगे यह जो है अधिया मुद्धे इस बार राइवरेली के हैं कि हमाई साथ कुछ लोगा है आपने कई बाद रिखा होगा इस बार राइवरेली के अच्छा रहा हुआ है चुनाओं के वर्ट जो है पार्टिया हो यह अपने मुद्धे लेके आती है उन्हीं मुद्ब पर चुनाओं चलता है विकास से और इसके सारे मुद्धे गौर्ड हो जाते हैं रही बाद राइवरेली की तो राइवरेली में जो है शुरू से लेके अभी तक कांग्रेस र आपका बाद आपका नहीं है तुने चोड़ी कांग्रेस ही मुद्धे राइवरेली का मुद्ध आप यहां पर जरसल इस बार बताता मौन है वो कुछ बोल नहीं रहा है जो हम लोग आप जानी रहों के स्पिर्ट से बाकिया और सब लोग जो जो बनी तूचे में यह क्यों अधिन बता है वह क्या सूत रहा है वो नतीजा होता है इस कुछ आप कह रहे थे यह जैसे अब बाद सामने कहा है कि वीजेपी थी ही नहीं क्यों नई थी दस साल जिला पंचायत 10 साल में यह विधायका रही देस राइवली में किया क्या लोग ने केवल जमीने उखाडी हम विजेपी के जो उमीदवार हैं, उन्होंने गरीबों का असियाना विगार दिया, उनका रोजगार छीन लिया, आप सिविल लाइन चौराहे पे चले जाएए, रातो रात यहां एक चतुमेदी जी सियो साहब थे, और SP साहब के और DM साहब के कहने पे उन्होंने पूरी रातो लोगों का पुरा उखार फिकार फेग दिया, तो क्या इस तरीके से विकास करेंगे ये, अभी बाइसाब ने कहा कि राइबली में चाहरे हो, क्या मुद्धा होगा, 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 क्या मुद् तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया हमाई साथ संदीब मिश्रा थे उनका बहुत शुक्रिया रावतर पाटी का यह बहुत बहुत शुक्रिया केश्वा रावक शुक्रिया सिधार दुवेदी आपका शुक्रिया और अनृत कुमार पाइंड़े हम जब बात कर रहे थे पबलिक मनेफेस्टों कि तो पॉल्लिक ने पनी बात नों ने बताया यहां पर किस तरीके से बात की जाएं जांप की वहां बात हुई स्टेशन की था लेकिन उसको लेकर तमाम चीजे थी अभी भी लोग अस्मंजस में हैं और अभी भी कहीं न कहीं जो मुद्दे हैं उनके वो सरकार के बीच नहीं आ रहे हैं वो सरकार या विपक्ष दोनों लेके जंता के बीच नहीं आ रहे हैं फिलाल 2024 के मासमर में ताही देखते रही के इनुज इंडिया नमस्कार